हैं के दिसम्मर माहें मंद्य प्रदेश की विधान सफवागा शीत काल से क्तुरह प्रारम हो गा इस सуш्षफ में भारती इनता पर्टी के विधाय द्रंड की यह कोशिश हो गी कि पिछले ग्यारह मुईने में मद्द प्रदेश की कांग्रिस पार्टी की कमलना सरकार ने जो वरिष्टाचार किया है इस्थान आंतरों में आने परकाल से लेंडेन नीतियों में वरिष्टाचार हुआ है सलकों की इस्तधी खराब है किसानों के लिए राहत राशी प्राप्त की रिणमाफी नेवी किसानात महत्या कर रहे हैं इन ऐसे अन्यकों विष्टाचा को लेके भारतियंता पार्डी का विधाई गल और हमारे सभी साथी विविन ने प्रकार से विविन नमाद्यमों से जो भी हमको विधान सभा के नेमों के अंतर का तनुमती होती है इस तक अ सुचना है धियानकर संसुचना है तारंके तारंकत प्रश्ण एे 149 कर के चर्चा और हम सब्रच्ड पें चर्चा करवाएंगे इसके और अब मैंने विधाईकं को पत्र बेच के विधाकों से हैं जानकारी मागी है कि ऐसे विधाई मिधाईक जिन की ऑनकी आदिबकता कों है उन अदिवक्ता की मोवाइल नंमर कौन है और वर्तमान में स्टेन स्टेतस क्या है उनके प्रकरण की वर्तमान में अध्यता जुपित क्या है, मैं साथ १िवस के अंदर मुझे सूचित करें जिससे की मैं इस पक्रण को स्वयम भी देख सकूं अपने लीगल एडवाजरों चर्चा कर सकूं और मैंने आप इस बात का निड़ा किया है कि भारती जन्ता पार्टी का विधायक दल हम लोग विशेश अधिवक्ता और कानुन विशेश अग्यों से सलाय लेके ऐसे सारे विधायकों की साहता करेंगे जो विधायक आर्थिक रूप से कमजोर हैं जो विधायक उतने ज्यादा शुक्षित नहीं है जतना विधिक जानकारी उनके लिए होना चाहिए या पर अन्य प्रकार से प्रभावित होते हैं या पर विधायकों के लिए लगता है कि उनके नेने को कहीं न कहीं आधिकारिक रूप से प्रभावित करने की कोशिश की जा रही है तो फिर मैं इस मामले में भी जो कुछ वीचत होगा पार्टी फोरम पे चर्चा करके मैं उन विधायकों को सर्रक्ष्ण दिलाने का काम मैं करूँगा और मैं इसलिए आज क्याना च वां को जाज के बादए से प्रभावच सर्भाव झाल सक्टीज नेकारिक वां सकते नाधिकारप।